टाक्स जुड़ी परिशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरन तैयार करने तक बिग ब्लेस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान सोमवार को मलेशिया में पाम तेल वायदा में जोरदार उचाल देखा गया था दक्चिन अमेरिकी देशों में सोवीन का उतपादन घटने और कनाड़ा में रेप सीट की वसल कमजोर बैठने की आशंका भी मलेशिया पाम तेल को अच्छा उचाल दे रही है मलेशिया में पाम ओल का स्टॉक भी फरवरी अंत में 11 प्रतिशत से ज़्यादा घटा हुआ बताया गया है दूसरी ओर रूस यूकरेन यूद को लंबा खिचता देख भारत सरकार ने इंडोनेशिया मलेशिया लेटिन अमेरिकी देशों से पाम तेल सोय तेल और कैनोला तेल का आयात बढ़ाने को कहा है हो सकता है कि एशियाई देशों से राइस प्रेंट तेल का आयात भी आने वाले दिनों में तेजी से हो जो लागत में भी सस्ता होगा सरकार कीमतों को गटाने के लिए आयात शुलक में बदलाव पर भी सोच रही है अगर ऐसा होता है तब भी बजार में अधिक गिरावट नहीं आएगी क्योंकि सुरजमुकी तेल का आयात विदेशों से बंद साही है कुरूर तेल के भाव आसमान पर है रुपिया कमजोर पढ़ने से आयात लागत अधिक है सुमगार को विदेशी बजारों से तेजी के संकेत मिलने से चीन, सीबोट, प्रोजेक्शन और केल सी में सब्ता के पहले ही दिन तुफानी तेजी देखने को मिली थी रूस से कच्चे तेल पर आयात पर प्रतिवंद लगाए जाने की खबर से कच्चे तेल में करीब आठ फीसद की बड़त देखने को मिली इससे खाद तेलों में भी मजबूती देखने को मिली है रूस यूकरेन संकट से विश्वर के तेल बजारों में भारी उठा पटक जारी है यूरोप में सुरज मुखी तेल का संकट पैदा होने लगा है यूद खतम हो भी जाता है तो भी यूकरेन से तेल आपूर्टी शुरू होने में लंबा समय लग सकता है घरेलू बजार में उचे दामों पर ग्रहाकी का सपोर्ट नहीं मिलने से कीमते मजबूती पर टिकी रही इंदोर में सोयबीन तेल 1550 पाम तेल इंदोर 1590 रुपे प्रती 10 किलो पर स्थिर रहा आना कि सुमवार कुप केल सी जोड़ार बड़त के साथ बंध होने से तेलों में फिलाहाल मंदी नजर नहीं आई मुमफली तेल में कामकाज समान नहीं रहा भाव में कोई खास परिवर्थन नहीं दिखाई दिया व्यूर्ट पोर्ट मार्केट टाइम्स टी झाल पोर्ट में भाव में बंद होने से